हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 7 का हिंदी बुक है, Ch 11 है और इस चैप्टर का नाम है Udbodhan. Udbodhan एक कविता है जो मैथिलीशरण गुप्त के द्वारा लिखा गया है और Udbodhan का अर्थ होता है जागृत करना, जगाना। तो इस कविता के माध्यम से मैथिलीशरण गुप्त जी सभी भारतवासियों को जगाने का प्रयास कर रहे हैं, उसके लिए यह कविता लिखा गया है। और यह कविता जो है भारत भारती काव्य रचना का अंश है, उससे लिया गया है। इसकी रचना उस समय हुई थी जब भारत परतंत्र था, मतलब हमारा देश गुलाम था। इस कविता में कवि ने भारतवासियों को विज्ञान के नए ज्ञान को अपनाकर और समय अनुसार चलकर विकास पथ पर बढ़ने की प्रेरणा दी है। इस कविता के द्वारा उन्होंने हमें समय का ज्ञान देते हुए और विज्ञान के ज्ञान को अपनाते हुए आगे बढ़ने का ज्ञान प्रेरणा दिया है इस कविता से। तो आइए हम लोग इसको पढ़ें और इसके भावार्थ को समझते हैं। संसार की समरस्थली में धीरता धारण करो, चलते हुए निज इष्ट पथ में संकट से मत डरो। जीते हुए भी मृतक सम रहकर ना केवल दिन भरो, वर वीर बनकर आप अपनी विघ्न बाधाएं हरो। कवि इन पंक्तियों के द्वारा संपूर्ण भारतवासियों से कह रहे हैं कि यह संसार एक युद्ध भूमि की तरह है, यह जीवन एक युद्ध की तरह है। यहाँ धीरज से काम लेना होगा, आपको धीरज धारण करना होगा। आपकी जो भी मंजिल है, आप जिस लक्ष्य की ओर बढ़ रहे हैं उसमें अनेक कष्ट आएंगे, उससे डरना मत। जब तक यह जीवन है मरे हुए व्यक्ति के समान मत जीना, अर्थात हिम्मत हार कर मत जीना। जो व्यक्ति हिम्मत हार जाता है वह मृत व्यक्ति के समान हो जाता है। वीर योद्धा की तरह आने वाले मुश्किलों को जीत कर आगे बढ़ते जाना। अगली पंक्ति में कह रहे हैं, बैठे हुए हो व्यर्थ क्यों, आगे बढ़ो ऊंचे चढ़ो। है भाग्य की क्या भावना, अब पाठ पौरुष का पढ़ो। है सामने का ग्रास भी मुख में स्वयं जाता नहीं, हा ध्यान उद्यम का तुम्हें तो कभी भी आता नहीं। कवि आगे पंक्ति में कह रहे हैं, बेकार में बैठकर अपना समय मत गंवाओ, हमेशा आगे बढ़ने का प्रयत्न करो। भाग्य के भरोसे मत बैठो कि हमारा भी एक दिन लॉटरी लगेगा और मैं भी बड़ा आदमी बन जाऊंगा। ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। मेहनत करने के बारे में सोचो, मेहनत करो। बिना मेहनत के सामने रखा भोजन भी हमारे मुख में नहीं जाता। फिर क्यों सोचते हो कि बिना मेहनत के भाग्य उदय हो जाएगा? मेहनत से भाग्य का उदय होता है, इसलिए मेहनत से कभी मत भागो। आगे कविता में कवि कह रहे हैं, रखो परस्पर मेल मन से छोड़कर अविवेकता, मन का मिलन ही मिलन है, होती उसी से एकता। तन मात्र के ही मेल से मन भला मिलता कहीं, है बाह्य बातों से कभी अंतःकरण खिलता नहीं।
इन पंक्तियों में कवि एकता का पाठ पढ़ा रहे हैं। हमें मूर्खता छोड़कर आपसी मेल जोल बनाकर रहना चाहिए। जहाँ व्यक्ति का मन मिल जाए, विचार मिल जाए, वहीं एकता बनती है। तन के मेल मिलाप बाहरी दिखावे से मन का मिलन नहीं होता। दिखावे की मीठी बातों से हमारी अंतरात्मा संतुष्ट नहीं होती। अर्थात लोगों की बातों से हमें पता चल जाता है कि हमारे प्रति उनके मन में आदर की भावना है या नहीं है। आगे कवि यहाँ पे कह रहे हैं, जड़ दीप तो देकर हमें आलोक जलता आप है, पर एक हम में दूसरे को दे रहा संताप है। क्या हम जड़ों से भी जगत में हैं गए बीते नहीं? हे भाइयों, इस भांति तो तुम थे कभी जीते नहीं। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि दीपक का उदाहरण देकर हम लोगों को समझा रहे हैं कि दीपक एक जड़ वस्तु है, अर्थात निर्जीव वस्तु है, बेजान वस्तु है, फिर दूसरे को प्रकाश देने के लिए स्वयं जलता है। मानव संवेदनशील प्राणी होते हुए भी एक दूसरे को कष्ट दे रहे हैं। क्या हम बेजान वस्तु से भी गए गुजरे हैं? हे देशवासियों, तुम तो कभी ऐसे नहीं जीते थे और हमारी संस्कृति भी हमें ऐसी शिक्षा नहीं देती है। जिस हिसाब से हमारी संस्कृति हमें शिक्षा देती है, अतिथि देवो भव और प्राणी मात्र के कल्याण से ही हम ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं, ऐसी शिक्षा हमारी संस्कृति हमें देती है। आगे पंक्ति में यहाँ पे बतला रहे हैं, हमको समय को देखकर ही नित्य चलना चाहिए, बदले हवा जब जिस तरह हमको बदलना चाहिए, विपरीत विश्व प्रवाह के निज नाव जा सकती नहीं, अब पूर्व की बातें सभी प्रस्ताव पा सकती नहीं। इन पंक्तियों में कवि समय के साथ चलने की प्रेरणा दे रहे हैं। हमें समय के अनुरूप ही चलना चाहिए। समय जिस परिस्थिति को उत्पन्न करता है उसी की भांति हमें भी स्वयं को बदल लेना चाहिए। जिस प्रकार नाव जलधारा के विपरीत नहीं चल सकती, उसी प्रकार हमें भी परिस्थिति के विपरीत चलने का प्रयास नहीं करना चाहिए। पुराने नियम जो अभी तक चलते आ रहे थे वह आज भी मानी जाएगी, ये संभव नहीं। हो सकता है कि उसमें बदलाव आ जाए और उस बदलाव को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। अब आगे यहाँ पे उसी से संबंधित बतला रहे हैं, है बदलता रहता समय उसकी सभी घातें नई, कल काम में आती नहीं है आज की बातें कई, है सिद्धि मूल यही की, जब जैसा प्रकृति का रंग हो तब ठीक वैसा ही हमारी कार्यकृति का ढंग हो। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कह रहे हैं कि समय हमेशा बदलता रहता है, उसकी चालें भी बदलती रहती है। मतलब समय के साथ कई सारी चीज़ें बदल जाती है, ये निश्चित है। कल की कई चीज़ें जो काम आ रही थी आज वही चीज़ें काम आने वाली नहीं है। सत्यता यही है कि जैसी प्रकृति परिस्थिति हो हमें भी उसके अनुसार अपने कार्य करने के तौर तरीके में बदलाव कर लेना चाहिए।
और आगे यहाँ पे कवि कह रहे हैं, प्राचीन हो कि नवीन छोड़ो रूढ़ियाँ जो हो बुरी, बनकर विवेकी तुम दिखाओ हंस जैसी चातुरी। प्राचीन बातें ही भली है यह विचार अलिक है, जैसी अवस्था हो वहाँ वैसी व्यवस्था ठीक है। इन पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि रीतियाँ परंपराएं पुरानी हो या नई हो, यदि वह नुकसानदायी हो तो उसे त्याग देना ही उचित होता है। जिस प्रकार हंस पानी और दूध को अलग कर देता है, उसी प्रकार हमें अच्छे रीतियों को रखकर बुरे रीतियों को त्याग देना चाहिए। पुरानी प्रथाओं के अनुसार लोग प्राचीन बातों को ही परम सत्य मानते हैं। यह विचार सर्वथा भ्रम बनाए रखने वाला विचार है। यहाँ सीधे शब्दों में समझना है, वैसी चीज़ें जो हमें नुकसान पहुँचा रहे हैं उन्हें छोड़ देना ही उचित है, उन्हें छोड़ देना ही चाहिए। और अंतिम चार लाइन में कवि यहाँ पे कह रहे हैं, सर्वत्र एक अपूर्व युग का हो रहा संचार है, देखो दिनों दिन बढ़ रहा विज्ञान का विस्तार है, अब तो उठो क्या पढ़ रहे हो व्यर्थ सोच विचार में, सुख दूर जीना भी कठिन है श्रम बिना संसार में। ये अंतिम लाइनें जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, यहाँ पे इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ। इन पंक्तियों में कवि विज्ञान की बातें बता रहे हैं कि हर जगह विज्ञान का संचार हो रहा है, मतलब विज्ञान फैल रहा है, सभी लोग विज्ञान से बने चीज़ों को या विज्ञान का उपयोग कर रहे हैं। जो पहले कभी ना हुआ संसार में, अब वो हो रहा है विज्ञान की मदद से। हर दिन यहाँ विज्ञान का विस्तार हो रहा है, हर दिन नए संभावनाएं ऊंचाई तक जा रही है। देशवासियों अब तो उठो, अब कैसी सोच विचार में पड़े हो, व्यर्थ का सोच विचार बंद कर दो और मेहनत करो। सुख से जीने की बात तो बहुत दूर है, बिना मेहनत किए इस संसार में जीना भी संभव नहीं है। इसीलिए कभी भी यह विचार मन में नहीं लाना चाहिए कि हम बिना मेहनत किए कुछ भी प्राप्त कर सकते हैं, और ऐसा करना भी उचित नहीं है और ऐसा हो भी नहीं सकता। तो यहाँ पे बहुत ही एक मोटिवेशनल कविता है जिसे आपको पढ़कर आपके अंदर एक आत्मविश्वास, एक शक्ति आपके अंदर आएगा, इसीलिए यह कविता लिखा गया है। और इस कविता में देखते हैं आगे, यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है। तो शब्दार्थ इसमें बहुत ज़्यादा दिया हुआ है क्योंकि कविता में जो वर्ड्स यूज होता है वो डिफरेंट वर्ड होता है, आसानी से समझ में आपको नहीं आएगा। इसीलिए यहाँ पे जो दिखाया गया है ये वर्ड्स, आप ज़रूर कम से कम एक दो बार पढ़कर इसको याद करें, ताकि कभी भी आप कहीं पढ़ेंगे तो आपको याद आ जाएगा कि हम तो ये पढ़े हुए हैं, इसके बारे में हम थोड़ा बहुत जानते हैं। दो बार तीन बार जब हमारे सामने ये सब वर्ड आता है तो फिर हमें अपने अंदर वो वर्ड आ जाता है, फिर कभी भी हम इसको पढ़ते हैं तो हमें समझ में आ जाता है। और यहाँ पे दिया हुआ है इस कविता का मुख्य क्वेश्चंस, और इस कविता को अपने मूल भाव में अपने शब्दों में लिखने के लिए कह रहा है, तो आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं इसको, या फिर जिस प्रकार से मैंने बतलाया है आप सुनकर भी उसको लिख सकते हैं। फोर नंबर में सप्रसंग व्याख्या करो, इस सारे आंसर मैं आपको बना के दे देता हूँ। भाषा अध्ययन में स्पष्ट करो हंस जैसी चातुरी, तो इसका मतलब आपको क्या समझ में आता है, तो इसको स्पष्ट करने के लिए कह रहा है। इसके अलावा यहाँ पे एक वचन लिखने के लिए कह रहा है, जैसे संकटों से संकट हो जाएगा, बाधाओं से बाधा हो जाएगा। और विलोम शब्द मतलब विपरीतार्थक शब्द, उल्टा शब्द लिखने के लिए कह रहा है, तो यहाँ पे इसका उल्टा शब्द आप लिख सकते हैं। तो आइए मैं आप लोगों को इन सब का आंसर बना के दे देता हूँ। यह है Ch 11 का क्वेश्चन आंसर। इस कविता की रचना किस कवि ने की है? इस कविता की रचना मैथिलीशरण गुप्त ने की है। इस कविता में कवि किसे और क्या प्रेरणा दे रहा है? इस कविता में कवि भारतवासियों को विज्ञान के नए ज्ञान को अपनाकर और समय अनुसार चलकर विकास पथ पर बढ़ने की प्रेरणा दे रहा है। कवि किस प्रकार का बनने को कहता है, भाग्यवादी अथवा पुरुषार्थी? क्यों? कवि मनुष्य को भाग्य के भरोसे न रहकर पुरुषार्थी बनने को कहता है। बिना श्रम के तो सामने रखा भोजन भी मुख तक नहीं जाता, पुरुषार्थ से ही भाग्य का उदय होता है। इसीलिए हमें पुरुषार्थी अर्थात मेहनती बनना चाहिए। एकता किस प्रकार स्थापित की जा सकती है? एकता और आपसी भाईचारा स्थापित करने के लिए मन से मन का मिलन आवश्यक है। मन की अविवेकता और बाहरी दिखावे से मन का मिलन नहीं हो सकता। दीपक हमें क्या शिक्षा देता है? हम में और दीपक में क्या अंतर है? दीपक हमें यह शिक्षा देता है कि जिस प्रकार वह स्वयं जलकर दूसरे को प्रकाश देता है, उसी प्रकार हमें भी अपने स्वार्थ को त्याग कर परोपकार करना चाहिए। जहाँ दीपक एक बेजान वस्तु होकर भी परहित के लिए स्वयं जलता है, वहीं चेतनायुक्त मानव एक दूसरे को कष्ट देने में लगे हैं। कवि समय को देखकर चलने के लिए क्यों कहता है? कवि के अनुसार हमें समय को देखकर ही चलना चाहिए। बदलते समय के अनुरूप हमें भी स्वयं को बदल लेना चाहिए। जिस प्रकार नाव धारा के विपरीत नहीं चल सकती, उसी प्रकार हम भी समय के विपरीत नहीं चल सकते। रूढ़ियों के बारे में कवि का क्या मत है? रूढ़ियों के बारे में कवि का मत है कि कल जिन परंपराओं को हम सही मानते थे, हो सकता है आज वो हमारे लिए उपयुक्त ना हो। रूढ़ियाँ चाहे पुरानी हो या नई, यदि वह अहितकर हो तो उसे त्याग देना चाहिए। विज्ञान के बारे में कवि की क्या धारणा है? विज्ञान के बारे में कवि का मत है कि विज्ञान से संपूर्ण संसार में अभूतपूर्व बदलाव आ रहा है, सर्वत्र विज्ञान का विस्तार हो रहा है। देशवासियों, अब तो व्यर्थ सोच विचार छोड़ो, क्योंकि श्रम बिना जीना भी मुमकिन नहीं है। सप्रसंग व्याख्या करो। यहाँ पे व्याख्या जो दिया हुआ था, तो यहाँ पे जो पोयम का लाइन दिया हुआ था उसको मैंने शॉर्ट में लिख दिया है और इसका व्याख्या यहाँ पे है। उपरोक्त पंक्ति उद्बोधन कविता से उद्धृत है। कवि दीपक का उदाहरण देकर मनुष्य को कहना चाहते हैं कि दीपक एक बेजान वस्तु होकर भी स्वयं जलकर दूसरे को प्रकाश देता है, परंतु मानव संवेदनशील होकर भी एक दूसरे को कष्ट दे रहे हैं। क्या हम इन जड़ वस्तुओं से भी नीचे गिर चुके हैं? हमारी संस्कृति ने कभी ऐसी शिक्षा नहीं दी और ना तुम कभी ऐसे जीते थे।
हंस जैसी चातुरी, ये पोएम का लाइन है वहाँ पे जिसका भावार्थ लिखने के लिए कहा गया है। तो इसका आंसर यहाँ पे है, उपरोक्त पंक्ति उद्बोधन कविता से उद्धृत है। कवि संसार में होने वाले बदलाव के बारे में कहते हैं कि समय के साथ संसार में सब कुछ बदल जाता है, लोगों के विचार, तौर तरीके, रहन सहन सब बदल जाता है। प्राचीन समय की कई रीतियाँ आज काम नहीं आ सकती, हमें नवीन और हितकर रीतियाँ ग्रहण कर लेनी चाहिए। मूल बात यही है कि जैसी हमारी परिस्थिति हो वैसी व्यवस्था लगाकर अपना कार्य पूर्ण करना चाहिए। फाइव नंबर में भाषा अध्ययन से यहाँ पे दिया गया है, स्पष्ट करें हंस जैसी चातुरी। तो इससे क्या स्पष्ट करना है, हंस एक विवेकशील पक्षी है, वह दूध तथा पानी अलग कर देता है। कवि के अनुसार मनुष्य को भी हंस के समान विवेकी बनकर हितकर रीतियों को ग्रहण करना चाहिए और पुरानी रूढ़ियों को त्याग देना चाहिए। अंतःकरण खिलना, अंतःकरण खिलने का अर्थ है मन की वृत्ति का प्रसन्न होना, जिसके द्वारा हम भले बुरे, सत्य असत्य, सार असार की पहचान करते हैं। मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार सभी अंतःकरण के अंग हैं। प्रवाह के विपरीत नाव खेना, मानव जब कोई अविवेकपूर्ण कार्य करता है जिसमें लाभ के स्थान पर सिर्फ हानि ही होती है, उस कार्य को यथाशीघ्र त्याग देना चाहिए। ऐसे ही कार्य विपरीत दिशा में नाव खेने के समतुल्य है। अपूर्व युग का संचार, आधुनिक युग विज्ञान का युग है। संसार में जो अब तक नहीं हुआ वैसा अभूतपूर्व बदलाव विज्ञान से ही संभव हो पा रहा है। विज्ञान का संचार संपूर्ण विश्व में हो रहा है। मृतक सम, ऐसा मनुष्य जो मन से हार गया है, अपने कर्म को भूल गया है, अर्थात कर्महीन हो गया है, कवि उसे मृत मनुष्य के समान ही मानता है। और आगे में एक वचन लिखने के लिए कहा गया था, यहाँ पे लिखा हुआ है संकटों का संकट, बाधाओं का बाधा, बातें बात, घातें घात, ये एक वचन हो गया। और लास्ट जो यहाँ पे दिया हुआ है विलोम शब्द लिखने के लिए, मृतक, जीवित, अविवेक, विवेक, मिलन, विरह, निज, पर, अपूर्व, पूर्व अपूर्व, शुद्ध बेशुद्ध। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से मदद मिलता है, हेल्पफुल वीडियो है, तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। इसके नेक्स्ट एक्सरसाइज को हम लोग जल्दी इसको कंप्लीट करेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं कंप्लीट करने के लिए।